Hello friends, welcome back our channel. आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं नीतू आज आपके लिए लेकर आई हूँ अपने ZEROSEHEROBATCH को हम कंटिन्यू करेंगे। बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे मैम सीरियसली इस बैच को कंटिन्यू करोगे या नहीं करोगे, क्या है? तो भाई आज से जो है हम अपने बैच को कंटिन्यू कर रहे हैं। हाँ, काफ़ी लंबे समय से इस पे क्लासेस नहीं आ रही थी इस बैच के ऊपर, लेकिन अब जो है लंबी लंबी क्लासेस आएंगी और जल्दी से जल्दी हम इसको जो है कंप्लीट करेंगे। तो चलिए भाई स्टार्ट करते हैं। एक सेकेंड, हाँ जी, ओके ठीक है। अब ये देखो हम जो है क्लास फोर कर रहे थे। हम क्या कर रहे थे? क्लास फोर कर रहे थे, ठीक है। क्लास फोर कर रहे थे जिसके अंदर हमने दो यूनिट कर ली थी, ठीक है, फर्स्ट और सेकंड, जिसमें कंप्यूटर हिस्ट्री था और इंट्रोडक्शन टू एमएस वर्ड था, जो हम कर चुके हैं। अब जो है आज की क्लास में हम पूरा जो है KVS का फोर्थ क्लास हम कंप्लीट करेंगे, ठीक है। अब हम जो है एक एक यूनिट पे टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। हम आज की क्लास में मैं आपको पूरा जो है फोर्थ क्लास की बुक जो है करवाने वाली हूँ और कल जो है हम पूरी फिफ्थ क्लास करेंगे। इसका मतलब ये है कि अब जो है आपके लंबे लंबे क्लासेस आएंगे और जल्दी से जल्दी जो है हम इस ZEROSEHERO वाले बैच को खत्म करेंगे, ताकि जो है अभी आपका स्टेट का एग्जाम आने वाला है, राजस्थान का आने वाला है, ताकि हम उनके लिए जो है प्रॉपर बैचेस लेकर आ सकें, ठीक है। तो चलिए भाई, जो थर्ड यूनिट है आपकी वो है एक्सप्लोरिंग विंडो। तो क्या जो EMRS और के जो है राजस्थान से मुझे याद आया, जो बच्चे EMRS और राजस्थान की तैयारी कर रहे हैं वो जो है परीक्षा ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। परीक्षा ऐप पे जो है स्पेशली COMPUTERSCIENCE वालों के लिए जो है टेस्ट सीरीज अवेलेबल है बहुत ही सस्ते प्राइस में। वैसे तो 299 प्राइस है, लेकिन अगर आप N S fifty code use करोगे, क्या कौन सा कोड यूज करोगे, एन एस फिफ्टी, तो जो है आपको सीधा सीधा फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा और ये जो है आपको वन फोर्टी नाइन रुपीज़ में फिफ्टीन फिफ्टीन पेपर्स यहाँ पर अवेलेबल होंगे अकॉर्डिंग टू एग्जाम पैटर्न, जैसा कि आपका एग्जाम का पैटर्न है वैसे ही, ठीक है। तो ये था, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो बिल्कुल ले सकते हैं। अब हम स्टार्ट करते हैं हमारी आज की क्लास, ठीक है। थर्ड यूनिट है आपकी एक्सप्लोरिंग विंडो, कि विंडो को हम कैसे एक्सप्लोर कर सकते हैं। एक्सप्लोर का मतलब ये है कि भाई आप फोल्डर को कैसे क्रिएट कर सकते हो, कैसे जो है उसको डिलीट कर सकते हो, कैसे उसका रीनेम कर सकते हो, कैसे मूव करवा सकते हो एक जगह से दूसरी जगह पे, कैसे आप उसका शॉर्टकट, हम जैसे डेस्क डेस्कटॉप पे हम किसी भी जो है फोल्डर का शॉर्टकट बना देते हैं ना, लाइक क्रोम का, किसी और का, लाइक मैं कुछ फोल्डर बना रही हूँ उसका मैंने शॉर्टकट बना दिया ताकि मैं फटाफट उसको जल्दी असेस कर सकूँ, ठीक है। शॉर्टकट, सर्च पर्टिकुलर फाइल, अगर आप किसी फाइल को पर्टिकुलरली सर्च करना चाहते हैं कंप्यूटर के अंदर, तो ये वैसे तो ये बहुत ही बेसिक चीज़ें हैं और मैं ये मान के चल रही हूँ आप सभी को आती हैं, लेकिन इनमें से कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जो आप लोगों ने नहीं पता होगा या फिर कुछ ऐसे हैं जो डायरेक्ट आपके एग्जाम में आते हैं, ठीक है। तो बस हम मेन मेन चीज़ें करेंगे। ऐसा मैं आपको पूरा फोर्थ क्लास यहाँ पे मुझे पता है कि सभी को सब कुछ आता है, बस एक रिवीजन आपको पता होना चाहिए और ये पता होना चाहिए कि क्या है भाई आपकी फोर्थ की क्लास में, है ना।
जहाँ से क्वेश्चन आ जाते हैं। ओके, सबसे पहले देखो starting window explorer. Window explorer को हम यूज ही क्यों करते हैं? एक सेकेंड भी, मैंने कहा था ना मेरा लैपटॉप जो है थोड़ी सी प्रॉब्लम आ गई, एक्चुअल में मेरा कीबोर्ड खता खराब हो गया है, है ना, और थोड़ी सी माउस जो यूएसबी है वहाँ पर भी प्रॉब्लम आ गई है, तो थोड़ा सा एक दो दिन मैनेज कर लो, फिर हम इसको थोड़ा सा अच्छे से ठीक करवाएंगे, है ना, क्योंकि अभी क्लासेस में और ज़्यादा टाइम जा रहा था तो मुझे लगा जैसे है वैसे ही मैं आप लोगों की क्लासेस लूँ। तो विंडो एक्सप्लोरर क्या करता है, व्यू करने के लिए, लाइक मुझे ओपन करना है, कॉपी करना है, मैनेज करना है किसी फाइल को, फोल्डर को, विंडोज़ को, ऑपरेटिंग सिस्टम में, ठीक है। अब यहाँ से काफ़ी सारे क्वेश्चन है जो मैं ऑलरेडी आपको करवा चुकी हूँ कि कॉपी करने की शॉर्टकट क्या है, पेस्ट करने की शॉर्टकट क्या है, कट करने की शॉर्टकट क्या क्या है, ठीक है। तो ये जो है मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो और बिल्कुल बताने वाले हो, ठीक है। तो अभी कमेंट सेक्शन में कर दीजिए। Window eight is a live can seen by clicking on the window logo और clicking the left bottom corner of window, इस तरीके से ये आप सभी को बताया, ठीक है। ये मैं आपको इतना ज़्यादा डिटेलिंग यहाँ पे ये इस तरीके से आप इस विंडो को देखो, हाँ जी, ये स्टार्ट है, नॉर्मल आप स्टार्ट करोगे, फोल्डर को क्रिएट करोगे, ये सारी चीज़ें, है ना। अब जो है यहाँ पर बेसिक बेसिक चीज़ें मैं आपको बता देती हूँ, एक सेकेंड। ये देखिए, ये आपका डेस्कटॉप है, ऐसा ही दिखता है सभी को, पर इतना भरा हुआ नहीं होता है ना। तो यहाँ पे ये स्टार्ट है, यहाँ से आप सर्च कर सकते हो अगर आपको कुछ सर्च करना है तो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं, आप कंप्यूटर को ऑन ऑफ कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके बाद देखो, window explorer can also be open by clicking the start button, ठीक है। तो विंडो एक्सप्लोरर जो है वो आप जब स्टार्ट बटन पे क्लिक करते हो वहां से भी ओपन हो जाता है, ठीक है। Mouse is move to right bottom of the window, तो ये इस तरीके से यहाँ पर आप देख सकते हो सर्च का ऑप्शन है और इस तरीके से जो है फाइल एक्सप्लोरर को ओपन कर सकते हैं, ठीक है। अब component of window explorer, the various component of the file explorer window are shown in below, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखो ये जो आठ सात आठ पॉइंट है ना, ये थोड़े से इंपॉर्टेंट है और कुछ कमांड्स हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कुछ फाइल को सर्च करने की कमांड है जो आपके एग्जाम में आ सकती है, ठीक है। तो हम फटाफट जो है क्विक रिवीजन देख लेते हैं। लेफ्ट पेन क्या होता है, it is use to get to all kind of location and drive, ठीक है। ये क्या करता है कि जितनी भी आपकी जो है लोकेशन है, ड्राइव्स हैं, उनको बताता है। Back forward and up button, जो आपका बैक होता है, फॉरवर्ड करना, अप करना, तो ये यूज किया जाता है नेविगेट थ्रू लोकेशन और फाइल्स, ठीक है। रिबन्स क्या होते हैं, the ribbon can be use for copy करना, मूव करना, क्रिएट करना किसी न्यू फोल्डर को, ईमेल करना, zipping items, changing view ETC, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो हैं कहाँ पर आती हैं, रिबन के अंदर आती हैं। एड्रेस बार क्या होता है, it is use to entering और selecting a location. Address bar जो है हमें एक पर्टिकुलर लोकेशन बताती है कि आप कहाँ पर जा रहे हो। लाइक आप किसी वेबसाइट पे कर रहे हो तो आप पर्टिकुलर आप उसका जो है एड्रेस डालोगे, ठीक है।
तो file list, this is a where the content of current folder are display. File list क्या बताते हैं कि आपका जो कंटेंट है, जो आपका करंट जो फोल्डर है वो कहाँ पर डिस्प्ले कर रहा है, ठीक है। कॉलम की हेडिंग इस तरीके से नीचे जो आपने देखा ना कॉलम की हेडिंग होती है, वहां पर बताता है आपको कि it is to view file according to our desired, like date, क्या डेट हो सकती है, क्या कितने नंबर ऑफ पेजेस हैं, option sort the file according to a date on which they are created, ठीक है। Search box, it is used to enter a word or phrase to look like item in the current uh, folder, ठीक है। Status bar, it can be used to view the total number of item in a location or a number of selected item and their total size, ठीक है। अब detail preview pane, it is used to view some common properties associated with the selected file such as a author, date, etc, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें थी और वैसे ये बेसिक्स चीज़ें हैं। अब देखो pane of pane of window explorer, तो यहाँ पर on the clicking view menu you can see the various pane available in window 8 explorer, ठीक है। तो लाइक प्रीव्यू हो गया, डिटेल हो गया, नेविगेशन हो गया, ये सारी चीज़ें। अब working with folder in left, folder के साथ हम कैसे यहाँ पर जो है काम कर सकते हैं। एक्सपेंडिंग डिस्क ड्राइव और clicking a window folder like desktop हो गया, डाउनलोड हो गया, रिसेंट प्लेसेस हो गया, ठीक है। आप फोल्डर को जो है ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं, उसका रीनेम करवा सकते हैं, ठीक है। अगर आप उसको कुछ एडिट करना है, ठीक है, तो यहाँ पर कर सकते हैं। Managing file and folder in window explorer, तो विंडो एक्सप्लोरर का मेन काम क्या होता है, अगर मेन मैं काम बताऊं, इसका यही होता है कि फाइल को मैनेज करना, फोल्डर्स को मैनेज करना, कहाँ पर भी विंडो एक्सप्लोरर के अंदर, ठीक है। अब मोड्स ऑफ व्यू, तो content is shown in the right pane, window explorer and following like extra large icon. आपको जो आइकन, किसी की आई जो है तो आई साइड थोड़ी वीक हो जाती है, तो बड़े बड़े आइकन्स जो हैं वो अपने डेस्कटॉप पे रखते हैं, ठीक है, देखा होगा ना आपने। फिर medium icon, small icon, list, detail, tiles, content, ठीक है। तो ये सारी चीज़ क्या है, किस तरीके से आप देखना चाहते हो अपने कंटेंट को, ठीक है। अब फाइल नेमिंग जो है कन्वेंशन, जो फाइल का नेम है वो आप कैसे नहीं कर सकते। देखो भाई, ये जो ये ये जो है ना, ये वाली चीज़ें यहाँ पे कुछ पॉइंट्स लिखे हुए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और जो कि आपके एग्जाम में आ सकते हैं। सिर्फ मैं आपको वो वाला पोर्शन करवा रही हूँ जो आपके एग्जाम में आने के चांसेस हैं, ठीक है। यहाँ पर all the system same general naming convention of the individual file के base file name as a optional extension separated by a period, ठीक है। देखो अगर आप जो है नोटपैड से कर रहे हो तो आप टी एक्स टी लगाते हो, ठीक है। पीपीटी से तो कर रहे हो तो पीपीटी पीछे हम आज वो 2007 के बाद जो है एक्स लगाते हैं, ठीक है। फिर जो है हम एक्स एस एल ये एक्स लगाते ये लगाते हैं, ठीक है। अगर आपको पावर पॉइंट वगैरह करना है, पीपीटी करना है, डॉक करना है तो D O C dot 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 इस तरीके से लगाते नहीं, और आगे जो है जो भी आपको नाम डालना है वो आप डालते हैं, ठीक है। तो यही है, क्योंकि कोई भी किसी में भी आप वर्ड में फाइल बना सकते हो, नोटपैड में लगा बना सकते हो, आ, आपके जो है आ, क्या कहते हैं पावर पॉइंट में बना सकते हो, तो काफ़ी जगह आप बना सकते हो, फिर उसका फोल्ड जो है नेम डाल सकते हो।
तो फाइल नेम के ऊपर ही बात हो रही है। तो use a period, period use करते हैं सेपरेट करने के लिए। अब अभी मैंने बताया कि डॉट हम लगाते हैं, ठीक है, फ्रॉम एक्सटेंशन ऑफ नेम और डायरेक्टर और अ फाइल, ठीक है। Use a black backslash to separate the component of a path, ठीक है। इस तरीके से आपने देखा होगा ना कि किस लोकेशन पे ये स्टोर्ड है, तो बैकस्लैश बैकस्लैश इस तरीके से जो है separate the component of path, path बताता है, ठीक है। Backslash are required as a part of volume name, as example C is this, ठीक है, कि भाई सी की ड्राइव में है या फिर सी के प्रोग्राम वाले फोल्डर के अंदर, या आपने अपने नाम से, लाइक मेरा नाम नीतू है तो मैंने अपने जो है सी में एक फोल्डर बनाया नीतू नाम का, नीतू में जो है मैंने फाइल डाल रखी है, तो इस तरीके से जो है आपको यहाँ पर कॉलन और स्लैश आएगा, ठीक है। क्लियर अभी आपने सभी ने देखा होगा। Do not assume the case sensitivity, यहाँ पर जो है कुछ केस सेंसिटिव नहीं होती। For example window and window should be treated as a equal, ठीक है, तो केस सेंसिटिव वगैरह ऐसा कुछ यहाँ पर नहीं है, ठीक है। इसके बाद आगे देखिए, use any character in current code page for a name including in Unicode character and character in extended character set like 128 to 255 expect the following reserve character, ठीक है। तो ये वाला जो है आप यहाँ पर नहीं, like less than, greater than, colon, double quote, forward slash, back backlash, backslash, vertical bar और पाइप, क्वेश्चन मार्क, एस्ट्रिक, ठीक है। तो ये जो है ये कुछ चीज़ें आप जो है यूज़ नहीं कर सकते हैं। जब आप किसी फाइल का नाम डालते हैं तो बीच में ये डालोगे तो वो नहीं माना जाएगा, ठीक है। अगर आप किसी फाइल को सर्च करना चाहते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, अगर किसी फाइल को सर्च करना है तो आप जो है एस्ट्रिक का यूज़ करेंगे इस तरीके से, ये जो स्टार है इसका आप यूज़ करेंगे, ठीक है। ये आपका शॉर्ट उसमें आ सकता है। तो वन और file can be search by wild card explanation uh, for one character like asterisk for none, for one or more character searching or a file can be done based on the either its name or its file extension, ठीक है। तो आप क्या यूज करोगे, आपने स्टार यूज किया, एस्ट्रिक यूज किया, डॉट, और आप जो है किसी वर्ड की फाइल को जो है सर्च करना चाहते हैं तो जब आप स्टार डॉट ये लगा दोगे तो उसके बाद जितनी भी आपकी जो है वर्ड की फाइल है वो सारी आपके सामने जो है वो शो हो जाएंगे, अगर आप उसको पर्टिकुलर नाम याद नहीं है। दो ऑप्शन है, या तो आप स्टार लगा के जो है पीछे जहाँ वर्ड का कर रहे हो, पावर पॉइंट का कर रहे हो, ठीक है, तो आप जो है स्टार लगाओ। अदरवाइज या तो आपको जो है उसका नाम याद है कि भाई मैंने जो है नीतू के नाम से जो है फाइल बनाई थी, या फिर मैंने जो है कंप्यूटर के नाम से फाइल बनाई थी, तो अगर मुझे पर्टिकुलर नाम याद करूंगी, अगर मुझे नाम याद नहीं है तो मैं स्टार डाल के उसको सर्च करूंगी। दो ही जो है यहाँ पर ऑप्शन है सर्च करने के, ठीक है। क्लियर है भाई, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था आपका। फिर जो है अगर आप शॉर्टकट क्रिएट करते हो तो आप जो है उसको क्विकली असेस कर सकते हो। मेन यही होता है शॉर्टकट क्रिएट क्रिएट करने का। और दोनों के अंदर डिफरेंस ये है कि भाई जब आप शॉर्टकट क्रिएट करते हो ना, उसके आगे इस तरीके से एरो बन जाती है, तो ये जो है वो शॉर्टकट बन जाता है, ठीक है। शॉर्टकट इसलिए होता है ताकि हम उसको फटाक से जो है असेस कर सकें, ठीक है।
अब कोई फाइल जो है मैंने एफ एफ फोल्डर के अंदर जो एक और फोल्डर है, फिर उसके अंदर एक और फोल्डर मैंने वहाँ डाला हुआ है, ठीक है। अब मुझे जब मैं उसको ढूंढ रही हूँ तो मे बी वो मुझे ना मिले, तो मैं अगर उसका शॉर्टकट बना दूंगी तो फटाक से मुझे मिल जाएगा, ठीक है। तो वही है ईजिली एसेस के लिए। अब जो है ये था आपका पूरा का पूरा जो है एक्सप्लोरर के ऊपर। अब यहाँ पर आपके जो कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि मैंने अभी आपको बहुत ही अच्छे से समझाए हैं। What is window explorer, तो विंडो एक्सप्लोरर क्या होता है, वन वन लाइन में आपको आंसर करना है। ये क्वेश्चंस हैं भाई, आपका होमवर्क है, ठीक है। आप सभी को पता है कि जो है हम जो है ZEROSEHEROBATCH कर रहे हैं, तो यहाँ पर आपका होमवर्क बनता है। और देखो बच्चे बहुत सारे वेट तो कर रहे हैं ZEROSEHEROBATCH का, लेकिन जो है होमवर्क बहुत ही कम बच्चे करते हैं, दो तीन बच्चे हैं जो ही होमवर्क करते हैं। तो एक विंडो एक्सप्लोरर क्या होता है, write at least two point about the use window explorer. Window explorer के आपको दो पॉइंट लिखने हैं जहां पर आप उसको यूज करते हैं, ठीक है। फिर थर्ड पॉइंट है what is the benefit of creating a shortcut. जब आप किसी शॉर्टकट को क्रिएट करते हैं उसका क्या बेनिफिट है, दो पॉइंट यहाँ पर लिख देना, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। Why the why the file extension is important having save it, ठीक है, फाइल एक्सटेंशन जो है वो क्यों इंपॉर्टेंट है। फिर फिफ्थ क्वेश्चन है how can you search a particular word in your system. आप पर्टिकुलर फाइल को जो है वो किस तरीके से जो है वर्ड को जो है सर्च करते हो। तो दो ऑप्शन, दो मैंने अभी आपको बताया किस तरीके से करते हैं, तो वो जो है मुझे आपको बताने हैं। वन वन लाइन का आंसर है, लेकिन जो है बता देना, ठीक है। क्लियर है भाई, क्लियर है? कोई डाउट है तो पूछ लेना। अब बढ़ते हैं अपने अगली यानी कि पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन की तरफ कि एक पीपीटी आप कैसे तैयार करते हैं एमएस पावर पॉइंट के अंदर, ठीक है। सबसे पहले देखो, चाहे आपका वर्ड है, चाहे आपका एक्सेल है, चाहे आपका पावर पॉइंट है, ये सारे के सारे आपके एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के अंदर आते हैं। किसके अंदर आते हैं? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के अंदर आते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। आज की क्लास में कुछ हम ये मेन पॉइंट्स हम पढ़ने वाले हैं। अफेक्टिव प्रेजेंटेशन कैसे बनाएं, फॉर्मेट क्या होता है प्रेजेंटेशन का, insert various object in PowerPoint slide, save the presentation in a valid format और run the presentation slide, slide को जो है रन करना। तो ये कुछ पॉइंट हम आज की क्लास में जो है पढ़ने वाले हैं, ठीक है। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि जो पावर पॉइंट है वो हम कहाँ पर यूज़ करते हैं, क्यों इसका यूज़ किया जाता है और क्यों हम इसको बनाते हैं। तो ये सबसे पहले क्या है, एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, हेल्प करता है प्रेजेंटेशन ताकि हम सपोर्ट करें text, graphics, image, other multimedia, ठीक है। अट्रैक्टिव लाइक कंपनी, इन सब जगह जो है इनका यूज़ किया जाता है बिजनेस वगैरह में। डिफॉल्ट जो इसका एक्सटेंशन है वो dot P P T X है, ठीक है। ये चीज़ आपको याद होनी चाहिए। क्लियर है? ओके, इसके बाद देखिए स्टार्टिंग पावर पॉइंट। जब आप पावर पॉइंट को स्टार्ट करते हैं तो इस तरीके से आपको जो है, इस तरीके से आपके सामने विंडो ओपन होके आती है। दिखाई दिया? मैं इसको थोड़ा सा छोटा कर देती हूँ ताकि एक सेकेंड, हाँ जी। अब।
हाँ जी, देखो स्टार्टिंग में क्या है, टू स्टार्ट, यहाँ पे सबसे पहले देखो फाइल टैब है, ये सारे के सारे आपके क्या है, होम रिबन है, ये आपकी टाइटल बार है। वैसे तो मैं ये वर्ड के अंदर आपको बता चुकी हूँ, ये स्लाइड एरिया है जहाँ पर जो है आप अपना जो भी आपको डॉक्यूमेंट है, जो भी आपको लिखना है वो यहाँ पर आपके स्लाइड एरिया में आएगा, ठीक है। तो इसमें क्या होती है, स्लाइड्स होती हैं, अलग अलग स्लाइड्स में हम जो है अपनी जो है डेटा बनाते हैं। ये आपका हेल्प, अगर आपको चाहिए जो क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है ये आपका क्या है, हेल्प है, ठीक है। अब ये नीचे देखो, ये आपका जो है, ये आपका क्या है, स्लाइड टैब है। ये जो आपका यहाँ पर जो है ये बना हुआ है, ये आपका क्या है, क्विक असेस टूल बार है, ठीक है। क्विकली जो आपको टूल बार असेस करनी है वो, ये आपका जो है नोट सेक्शन, अगर आपको क्लिक टू ऐड नोट्स, अगर आप कुछ ऐड नोट्स ऐड वगैरह करना चाहते हैं तो, ठीक है। ये आपका स्लाइड व्यू है कि स्लाइड आपको किस तरीके से व्यू करनी है, मतलब किस तरीके से आपको देखनी है, मतलब सारी स्लाइड्स को एक साथ देखना है, दो तीन स्लाइड को, मतलब ये इस वाला, ठीक है। ये आपके जूमिंग ऑप्शन है कि आपको छोटा करना है, बड़ा करना है, ये, ठीक है। तो जूम इन होगा, जूम आउट होगा, ठीक है। और ये जो है इसके बाद जो है, और ये जो जहाँ पर आपका जो नाम यहाँ पर सेव होता है प्रेजेंटेशन का, बाय डिफॉल्ट प्रेजेंटेशन वन के नाम से ये सेव होता है, ठीक है। और फिर आप, आप इसको एडिट करके कुछ भी अपना नाम डाल सकते हैं। और ऐसे ही वर्ड का जो है बाय डिफॉल्ट किससे सेव होता है वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। और जहाँ पर ये नेमिंग होती है ये आपके जो है टाइटल बार होती है, और टाइटल बार के जस्ट नीचे जो है वो मेन्यू बार होती है, क्वेश्चन आया हुआ है। और इसमें तीन बटन होते हैं टाइटल बार में, एक होता है मिनिमाइज, एक होता है मैक्सिमाइज और एक होता है क्लोज बटन, ठीक है। क्लियर है भाई? ओके, अब मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर देती हूँ। हाँ जी, देखो अब फाइल टैब क्या होता है, फाइल टैब जो है वो हमें बताता है फाइल में जो है आपका has to manage up power PowerPoint files, ठीक है। रिबन जो है, ribbon compose three component like tabs, group, commands, ठीक है। They form the top part of ribbon, home, insert करना, E T C some tabs. Group जो है the group organised related command like जो है फॉन्ट साइज हो गया, अलाइनमेंट हो गया, आपको लेफ्ट अलाइनमेंट करना है, सेंटर करना है या राइट करना है, ठीक है। तो ये सारे अलाइनमेंट्स होते हैं। तो इसके बाद जो है commands, each group has command in it. इसके बाद है स्लाइडिंग एरिया, जहां पर जो है आपको कुछ लिखना हो वो वाला। टाइटल बार जो है जो टॉप में होती है जहां पर आप नाम डालते हो, ठीक है। स्लाइड व्यू में आपको किस तरीके से स्लाइड का नॉर्मल चाहिए, स्लाइड शॉर्टर व्यू चाहिए, स्लाइड शॉर्टर व्यू के ऊपर क्वेश्चन आता है भाई, शॉर्टर व्यू से जो है आपका क्वेश्चन आता है और आया भी है एग्जाम के अंदर। तो भाई ये देख लो नॉर्मल क्या होता है, ये क्या होता है, कई बच्चों को वैसे तो पता होगा कि क्या होते हैं, लेकिन नाम से जब शॉर्टर से भूल जाएं क्या है ये, ठीक है। तो नॉर्मल जो है डिस्प्ले है, नॉर्मल व्यू, नॉर्मल जो आपकी पावर पॉइंट डिस्प्ले होती है वो, ठीक है। Added individual slide and rearrange them, individual individual मतलब एक पेज पे सिंगल स्लाइड है और आप उसको नॉर्मली जो है वो अरेंज करवा रहे हैं, ये आपका नॉर्मल जो है लेआउट है। स्लाइड शॉर्टर क्या कहता है, display Slide display matrix and lets to rearrange slide but not edit them. मतलब इसको हम जैसे एक पेज पे आपके काफ़ी सारे हैं और आप जो है इसको आगे जैसे ये वाला पेज आपने उठा के यहाँ कर दिया, मतलब आप उसको रीअरेंज कर सकते हैं लेकिन एडिट नहीं कर सकते हैं। Reading view, this view smaller similar to slide show view. Clear है भाई? ठीक है, तो स्लाइड शॉर्टर व्यू का आपको पता होना चाहिए। अब है क्रिएट अ न्यू फाइल। अगर आप किसी कोई न्यू फाइल को क्रिएट करना चाहते हैं तो वही कट कॉपी पेस्ट ये सब न्यू स्लाइड आ जाएगी, ठीक है। और न्यू स्लाइड जो है वो आप कंट्रोल प्लस एन से यूज़ करते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, शॉर्टकट आपके एग्जाम में आती ही आती हैं और शॉर्टकट तभी याद होंगे जब आप बिल्कुल बेसिक से करना शुरू करेंगे। इसके बाद है फॉर्मेटिंग अ प्रेजेंटेशन। आप किसी प्रेजेंटेशन की फॉर्मेटिंग करना चाहते हैं, लाइक आपने ये टेक्स्ट लिखा तो आप इसकी जो है लैंग्वेज चेंज करना चाहते हैं, इसको बोल्ड करना चाहते हैं, इटैलिक करना चाहते हैं, अंडरलाइन करना चाहते हैं, कैपिटल लेटर में करना चाहते हैं, स्मॉल में लिखना चाहते हैं, कलर चेंज करना चाहते हैं, फॉन्ट चेंज करना चाहते हैं, तो यही सारी चीज़ें जो हैं वो यहाँ पर आएंगी, ठीक है। तो यहाँ पर फॉन्ट साइज, स्टाइल ये सब जो है वो चेंज कर सकते हो आप, रेगुलर है, बोल्ड है, इटैलिक है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो ये तो आप कर लेंगे। फॉर्मेटिंग पैराग्राफ, आपको जो है आपने एक पैराग्राफ लिखा उसकी आपको फॉर्मेटिंग करनी है, लाइक आपने जो है कैलिब्री में था आपको एरियल में करना है, इस तरीके से जो है आपको कितनी सारी जो है यहाँ पर अलग अलग जो है आपको फॉन्ट दे रखे हैं कि किस कौन कौन सी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। टेक्स्ट, ये सब चीज़ें। अब ये पैराग्राफ की इंडेंटेशन है। इंडेंटेशन क्या होती है, helps to present our data in visually appealing manner, ठीक है। तो आपको डिक्रीज करना है इंडेंट अनेबल, आपको इंक्रीज करना है तो आप इस तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। ये जो है आपका, अब देखो ये जो है आपको यहाँ से मेरा, मैं आपको एक होमवर्क देना चाहती हूँ, ठीक है। डिक्रीज इंडेंट की शॉर्टकट जो है, शॉर्टकट की क्या होती है और इंक्रीज की क्या होती है वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, ठीक है। अब देखो मॉडिफाई लाइन स्पेसिंग, आप अगर आप लाइन लाइन के बीच में जो स्पेस होता है वो आपका लाइन स्पेसिंग कहलाता है। Line spacing option helps to change the space between line of text, ठीक है, कि आप उनमें स्पेस ज़्यादा करना चाहते हैं, उनमें कम करना चाहते हैं, नॉर्मल रखना चाहते हैं या बहुत ज़्यादा गैप करना चाहते हैं, तो ये आपकी लाइन स्पेसिंग। देखो यहाँ पर यह है ड्रॉप डाउन, ये ये वाला, ठीक है, और लाइन स्पेसिंग ऑप्शन, ये सारे जो है आपके ऑप्शंस हैं। तो आप ज़्यादा करना कम करना ये सब यहाँ पर हो जाएगा। फिर created bulleted and number list, भाई आपने बहुत सारी देखो देखी होंगी ना, बहुत सारी बुलेटेड वगैरह नंबर्ड वगैरह, तो ये सारी चीज़ें लाइक आपको जो है स्टार्टिंग में इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से, ये आपकी क्या है, ये बुलेट्स हैं, ठीक है। फिर अलग अलग तरीके से बुलेट्स बनी होती है, इस तरीके से भी एक होती है, ठीक है। तो इस तरीके से, और एक इस तरीके से चौंच की तरह होती है, तो ये सारी क्या है, ये आपकी बुलेट्स हैं। नंबरिंग भी आप कर सकते हो वन टू थ्री इस तरीके से, ठीक है। फिर जो है insert menu and other multimedia content, अगर आप इसमें जो है कुछ अदर इमेज वगैरह डालना चाहते हैं, ठीक है, ऑडियो वगैरह, क्लिप आर्ट वगैरह डालना चाहते हैं, टेबल्स इंसर्ट करना चाहते हैं, क्लिप आर्ट करना चाहते हैं, तो आप आराम से जो है इसमें कर सकते हैं, ठीक है। तो बस यही है। फिर शेप एंड स्मार्ट आर्ट, अगर आप शेप्स वगैरह डालना चाहते हैं तो आप इजीली जो है इसमें सारी चीज़ें कर सकते हैं। फिर जो है ये चार्ट्स हैं, आप इस तरीके से चार्ट्स वगैरह ऐड कर सकते हैं। Text box, wardrobe, date and time, slide number, symbols, ये सब जो है आप कॉलम वगैरह में डाल सकते हैं, ठीक है। तो यही था। फिर आपको मूव करना है, रिसाइज करना है किसी इमेज को, तो आप इजीली जो है उसका साइज़ कम कर सकते हैं, उसका बड़ा साइज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं। फिर slide show menu, slide show menu लगा सकते हैं। अब ये जो है ये चार पांच चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। अगर आप किसी पर्टिकुलर स्लाइड पे जाना चाहते हैं तो आप जो है लाइक आपको जाना है 15 वाली स्लाइड पे और आप 15 डाल के प्लस एंटर दबा देंगे तो जो है आप 15 वाली स्लाइड पे पहुंच जाएंगे। जब आप पर्टिकुलर किसी स्लाइड पे जाना चाहते हैं, सपोज किसी स्लाइड में जो है 200 पेजेस हैं, ठीक है, और आप जो है उसमें से आपको 80 वाली उस पेज पे जाना है, तो उसके लिए आपको डायरेक्ट जाने के लिए आप 80 प्रेस करना प्लस उसके साथ एंटर दबा देना, आप डायरेक्ट जो है 80 वाली स्लाइड पे पहुंच जाओगे। अगर आपको जो स्लाइड शो है, मतलब मैंने जो है 200 पेजेस का स्लाइड शो है जो देखना है, तो मैं F5 press कर दूंगी। जैसे ही मैं F5 press कर दूंगी आपका बिगिनिंग से जो है वो स्लाइड शो होना शुरू हो जाएगा। समटाइम क्या होता है कि जैसे हम किसी कंपनी में गए हुए हैं, ठीक है, मैं किसी कंपनी में गई हूँ और मैंने जो है 500 पेजेस के आसपास एक पीपीटी बनाई है, ठीक है। अब वहाँ पे जो है मैं वहाँ पर बता रही हूँ, समझा रही हूँ, और जैसे ही मेरे 200 जो है 220 जो है पेजेस ख़त्म हुए थे, एकदम से कुछ ऐसा हुआ कि पूरा जो है सिस्टम बंद हो गया, फिर से जो है मुझे स्टार्ट करना है। तो उसके लिए मैं क्या करूँगी, मतलब मुझे करंट स्लाइड से स्टार्ट करना है, तो start slide and current shift plus F five दबा दूंगी, तो जो मेरी करंट स्लाइड थी वो वहाँ पर आ जाएगी, ठीक है। अगर एकदम से मेरा कुछ हो गया है तो अगर मुझे उस स्लाइड शो से बाहर आना है तो मैं एस्केप की का प्रेस करूंगी, ठीक है। एस्केप की प्रेस करते ही मैं उस स्लाइड शो से बाहर आ जाऊंगी। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे जो आपको पता होनी चाहिए। ये शॉर्टकट्स की ऐसी हैं जो आपके एग्जाम में डायरेक्ट आती हैं। अब ये मत सोचो कि फोर्थ का लेवल क्या आएगा, देखो आपने थर्ड का पढ़ा था तो थर्ड में से भी क्वेश्चन आए थे पीजीटी और टीजीटी एग्जाम में अभी के ही, ये तो बिल्कुल अभी आपके देखे देखे हैं, तो आप ऐसे जो है किसी भी चीज़ को इग्नोर नहीं कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखो भाई, बिगनिंग वाला हो गया है, फिर करंट स्लाइड वाला हो गया है, कस्टम स्लाइड शो हो गया है, फिर सेटअप स्लाइड शो, ये सारी चीज़ें हो गई हैं, ठीक है। एक बार पीपीटी खोल के खुद भी कर लेना, ठीक है। मैंने नहीं बताया है क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि आप सभी को जो है पीपीटी बनानी आती है। अब ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि आप मुझे आंसर्स देंगे। टेन क्वेश्चन है इसके। M S PowerPoint is a dash क्या है, एम एस पावर पॉइंट क्या है आपका, कौन सा सॉफ्टवेयर है, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन है default file extension of M S PowerPoint, M S PowerPoint का 2010, 7 और 13 का फाइल एक्सटेंशन क्या है डिफॉल्ट वाला, ठीक है। Write about the use of PowerPoint के क्या यूजेस हैं। PowerPoint allow various text alignment on organize our data, true है या फॉल्स है। How can we insert picture and audio in PowerPoint, PowerPoint में हम ऑडियो और जो है पिक्चर्स कैसे इंसर्ट कर सकते हैं, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। What is the function of format painter tool, format painter tool के क्या फंक्शंस हैं। शॉर्टकट टू Start slide show from beginning, मतलब बिगिनिंग से स्टार्ट करने के लिए क्या शॉर्टकट होना चाहिए। उसके बाद है slide shortcut to get out from slide show, ठीक है, आउट मतलब उससे बाहर निकलने के लिए क्या यूज़ करोगे। What are the two types of pictures can we insert in PowerPoint, किस तरीके से आप इंसर्ट कर सकते हैं। Individual page in PowerPoint presentation is called a presentation को क्या कहेंगे, ठीक है। तो ये दस क्वेश्चन थे जो कि आपको कमेंट जो है आपको मुझे जो है भेजने हैं या कमेंट सेक्शन में बता देना, ठीक है। अब हम पढ़ने वाले हैं, हमने पावर पॉइंट का कुछ व्यू देखा, अब हम एक्सेल्स का देखेंगे और एक्सेल में बस वही बातें कर रहे हैं जो आपके एग्जाम में आती है और वही चीज़ें पढ़ेंगे। तो एक्सेल स्प्रेडशीट क्या होता है, इसमें हम देखेंगे कि किस तरीके से जो है आप एक्सेल को जो है क्रिएट करते हैं, किस तरीके से आप जो है आइडेंटिफाई करेंगे, सिंपल मार्कशीट आप कैसे बनाते हो, क्योंकि जो शीट वगैरह होती है, एक्सेल शीट वगैरह जो है, ये नंबरिंग वगैरह, डेटा वगैरह, चार्ट वगैरह, मेजर ये यहाँ इसलिए यूज़ किया जाता है। Auto generate series like serial number, days, month, date, ये सारी चीज़ें। Do some auto computations like sum, average, maximum, minimum, ETC, ठीक है। वर्किंग इन एक्सेल, तो अगर आपको एक्सेल में काम करना है तो इस तरीके से जो आपका एक्सेल का व्यू होगा। ये फाइल है, होम है, इंसर्ट है, page layout, formula, date, preview, view, ETC, ठीक है। इन सब चीज़ों को हम डिटेल में पढ़ेंगे और ज़्यादा डिटेल में पढ़ेंगे। ये सिर्फ आपका इतना बेसिक है कि आप सभी को आता है, इसलिए मैं जो है आपको खोल के नहीं बता रही हूँ। अदरवाइज जब आगे जो है और ज़्यादा डिटेल में आएगा तो मैं आपको बाकायदा जो है पावर पॉइंट, एक्सेल ये सब खोल के जो है बाकायदा करके दिखाऊंगी, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसा कुछ है नहीं, सिर्फ नॉर्मल जो है ओपन किया है, पीपीटी ओपन की है, उसमें फ़ॉन्ट चेंज करके दिखाया है, लेफ्ट राइट अलाइनमेंट करके बताई है, ठीक है, किस तरीके से आप पाथ को फर्स्ट जो है ढूंढोगे, बस वही चीज़ें बताई हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखो Excel find in various function in life, कहाँ कहाँ पर यूज़ होता है, लाइक एजुकेशनल में, फाइनेंशियल में, मैथमेटिकल में, स्टैटिकल कैलकुलेशन में, यहाँ पर हम इसको यूज़ करते हैं। It also help organising data and help of various chart, data को ऑर्गेनाइज और चार्ट को जो है हेल्प करता है वेरियस चार्ट को बनाने में, ठीक है। अब रिबन क्या होती है, रिबन कंटेन मैनी टैब्स, बहुत सारे टैब्स होते हैं रिबन्स में, like home, file, insert, page layout, formula, date, ये सारे क्या है, ये पूरी आपकी क्या है एक तरीके से ribbon. The most frequently use features are contain in home tab, ठीक है। तो होम टैब जो है वो ज़्यादा हम यूज़ करते हैं। तो we can minimise, अगर आपको रिबन को मिनिमाइज करता है अकॉर्डिंग टू our need, अपनी नीड के अकॉर्डिंग, तो ribbon then click minimise, press control plus F one. अगर मैं control plus F one use करती हूँ तो वो रिबन जो है वो आपकी क्या हो जाएगी, मिनिमाइज हो जाएगी, ठीक है। Ribbon can also be customise, mean can create our tab and add command to the tabs, ठीक है। तो हम इसको कस्टमाइज भी कर सकते हैं। अब देखो introduction, introduction workbook and worksheet, मतलब किस तरीके से जब आप देखो ये चीज़ है, जब आप आ, क्या कहते हैं जब आप इसको ओपन करोगे ना, ये जैसे आपने अभी अभी क्लास के बाद जस्ट जो है एक्सेल को ओपन करके देखना, इस तरीके से आपको पेज दिखेगा, ठीक है। नीचे देखना ध्यान से, बाय डिफॉल्ट जो है आपकी तीन शीट ओपन होती है। कितनी होती हैं? तीन शीट ओपन होती हैं, शीट वन, शीट टू और शीट थ्री, ठीक है। इसका जो है आप नाम चेंज कर सकते हैं, ठीक है। इसका अब लाइक मैंने जो है यहाँ पर मैंने नाम डाला सी वन और या sorry C S one, C S two और सी एस थ्री, ठीक है। अगर आपको शीट और चाहिए, अगर आप एक्स्ट्रा शीट चाहते हैं, ये तो आपका बाय डिफॉल्ट है, जब भी आप एक्सेल को ओपन करोगे नीचे आपको तीन शीट जरूर मिलेंगी, ठीक है। अगर आप एक्स्ट्रा जो है चाहते हो तो insert worksheet by pressing shift plus F F eleven, ठीक है। तो अगर आप न्यू ऐड करना चाहते हैं तो आप क्या यूज़ करोगे, शिफ्ट प्लस एफ इलेवन का यूज़ करोगे और आप इसको कर दोगे, ठीक है। और शीट को जो है सिलेक्टिंग रीनेम, रीनेम करोगे तो जिसका जो नाम है वो आप चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो थ्री शीट होती हैं प्रोवाइडेड, और इसमें अगर आपको और चार, पाँच, छः, सात, आठ जितनी भी चाहिए शिफ्ट प्लस एफ इलेवन कर देना, ठीक है। अब कीबोर्ड के कुछ शॉर्टकट्स हैं, कंट्रोल प्लस ए से जो है आप सारी की सारी रेंज को सिलेक्ट करवा सकते हो, क्लियर है अभी। Keyboard shortcut help to perform more quickly, मतलब अगर आपको शॉर्टकट्स आ जाते हैं तो उससे क्या होगा कि आपकी जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ज़्यादा बेटर हो जाएगी, आपको जो बहुत आपकी जो स्पीड जो काम है वो बहुत ज़्यादा फास्ट हो जाएगा। तो कंट्रोल प्लस ए से जो है हम पूरे के पूरे डेटा को, पूरे के पूरी सेल को जो है एक बार में ही जो है सिलेक्ट कर लेते हैं एंटायर वर्कशीट को, ठीक है। कंट्रोल प्लस सी और कंट्रोल प्लस एक्स जो है वो ये कॉपी के लिए होता है, ये जो है आपका कट के लिए होता है, ठीक है। और ये जो है आपका पेस्ट के लिए होता है। अंडू जो है अगर आपको कुछ अंडू करना है तो कंट्रोल प्लस जेड, अगर रीडू करना है तो control plus Y. To move quickly bottom of selected range of cell we use control plus, ठीक है, नीचे वाला एरो वाला साइन, ठीक है, तो आप बॉटम में चले जाओगे। Similarly using right arrow quickly the right of selected cell, अगर आपको राइट करना है तो आप राइट यूज करोगे। While moving down hold down shift and press arrow key till the number of required cell is selected, ठीक है, इस तरीके से। Use in day to day life, इसका जो है हम डे टू डे लाइफ में यूज करते हैं एक्सेल्स वगैरह का। ये कुछ कंपोनेंट है आपके एक्सेल्स पे। देखो ये जो है ये आपका क्या होता है, ये एक्टिव सेल होती है जिसपे आप काम कर रहे होते हैं करंट, ठीक है। ये आपका जो है नेम बताता है कि आपका जो करंट जो सेल है वो कौन सी है, ठीक है। नेम बॉक्स, ये आपकी फॉर्मूला वाली बार होती है, आपको प्लस करना है, एवरेज निकालना है, मल्टीप्लाई करना है, ये सब, ठीक है। ये आपका कॉलम लेटर होता है, ये आपकी रो होती है, ये वाला कॉलम होगा, ये आपकी रो होती है, ठीक है। और ये जो है आपकी क्विक एसेस टूल बार होती है, ये आपका जो है ऑफिस बटन होता है, ये जो है आपका रिबन होता है, ठीक है भाई। ये आपकी शीट टैब होती है और शीट टैब को जो है शिफ्ट प्लस एफ इलेवन से आप उनको और ज़्यादा कर सकते हो, रीनेमिंग भी कर सकते हैं, ठीक है। अब वेरियस डेटा टाइप, तो यहाँ पर जो है अगर आप डेटा डालना चाहते हैं लाइक लेबल, टेक्स्ट, ये सब आप कर सकते हैं, ठीक है।
हाँ जी, आगे देखिए वेरियस डेटा टाइप। तो डेटा टाइप कैसे, लाइक आपको month name, days name, like आपको जनवरी, फरवरी इस तरीके से डालना है तो जो है वो भी आप कर सकते हैं। तो data type means data value that cell can hold, three types of values can be entered in a cell, ठीक है। कैसे, like descriptive information usually include alphabets, character name, month, days, इस तरीके से जो है आप डाल सकते हो। क्लास 4, 5th, 5, 6 इस तरीके से 1 2 3 नंबरिंग कर सकते हो। जनवरी, फरवरी, संडे, मंडे, ट्यूसडे इस तरीके से आप डाल सकते हो, ठीक है। तो जनरली नंबर्स एंड डेट्स आप इस तरीके से मेंशन कर सकते हो। उसके बाद आता है आपका फॉर्मूला। अगर आपको प्लस करवाना है, मल्टीप्लाई, तो इस तरीके से जो है आप फॉर्मूला जो है इस तरीके से आता है, ठीक है। अलग अलग फॉर्मूलाज हैं। इसके बाद है एंटरिंग डेटा इन स्प्रेडशीट, कि स्प्रेडशीट में डेटा को हम किस तरीके से एंटर करते हैं। Data in Excel and is entered in the intersection of a row and column. This intersection of row and column define in Excel, ठीक है। तो देखो आ, ये मैं आपको वैसे डीबीएमएस के अंदर भी बता चुकी हूँ। ये जो होता है हमारा, इस तरीके से आपकी रो होती है और इस तरीके से आपके कॉलम होते हैं, ठीक है। तो जो इनका इंटरसेक्शन होता है और ये जो पर्टिकुलर ये बन गई है, ये आपकी एक पर्टिकुलर क्या है, सेल है। समझ में आया कि सेल ये किसको बोल रहा है। तो in Excel and the this cell can be formatted as per और ऑन रिक्वायर्ड, ठीक है, कि कितना चाहिए आपको। तो for example very first cell of Excel worksheet is referred और नेम्ड एज ए वन, ठीक है, where A is the first column letter, 1 is the first row number. समझ में आया, ए जो है वो कॉलम है और 1 जो है वो रो है, ठीक है। About the cell and cell address, तो individual unit of a worksheet are known as a cell. In other words Excel worksheet is composed of cell. Each cell has an address. हर एक सेल का जो है अपना क्या होता है, एक एड्रेस होता है। तो यहाँ पर देखो भाई, address of cell with the text of KVS is F seven. तो एफ इज द कॉलम और सेवन क्या है आपका रो नंबर है। तो इस तरीके से वो आपसे पूछ लेगा कि ये क्या है, आपको दे देगा कि भाई ये जो है आपका, जैसे यहाँ पर ये एफ जो है वो कॉलम है और ये सेवन जो है वो आपका क्या है, तो एफ सेवन जो है आपका पर्टिकुलर क्या बन गया, एक सेल बन गया है। तो various formulas and calculation done on the basis of this cell address. तो एफ सेवन क्या बन गया है, ये पर्टिकुलर क्या है ये आपका यहाँ पर कि ये एक सेल है एफ सेवन है और ये आप बता रहा है कि रो क्या है और कॉलम क्या है। ऑटो सम, ये जो है यहाँ पर एक साइन दिखाई दे रहा है आपको सिग्मा ऑटो सम का, ठीक है। तो और ये जो बाय डिफॉल्ट है आपका एक्सेल जो है वो बुक 1 के नाम से सेव होता है, वो प्रेजेंटेशन 1 के नाम से सेव होता है, वो आपका डॉक्यूमेंट के नाम से सेव होता है और ये जो है आपका बुक के नाम से सेव होता है, ठीक है। तो auto sum features has to automatically sum a range of cell in above image the encircled region in the red is the auto sum, ठीक है। तो ऑटो जो है get the sum we first need to select range of cell, कि आप जो है किसका यहाँ पर जो है जितनी भी आपको सेल का जो आपको सम करना है, ठीक है। We want to sum and then click on auto sum button, ठीक है। जितनी भी सेल आप इस तरीके से उनको करोगे और फिर जो है ऑटो सम पे क्लिक कर दोगे, ठीक है। इसके बाद आता है आपका formatting the data in the table. Table की फॉर्म में जो आप किस तरीके से फॉर्मेटिंग करते हो।
तो देखो insert a table in a worksheet, तो click on ribbon, click on the insert tab, ठीक है। In the table group click the table command and click on my tables as header, ठीक है, क्लिक ओके। तो ये यहाँ पर आप देख सकते हो क्रिएट टेबल और where is the data your table. तो यहाँ पर आप देखो डेट, रीजन, ये सब जो है टेबल्स की फॉर्म में हमने यहाँ पर किया है, ठीक है। तो ये टेबल्स के अलग अलग डिज़ाइन हैं, आप देखो एक बार आप जो है एक्सेल खोल के देखना, आपको सारी चीज़ें वहाँ पर अवेलेबल मिल जाएंगी। बिल्कुल बेसिक है ये, बहुत ज़्यादा एडवांस नहीं है। जब थोड़ा सा और ऊपर आएगा हम जो है उसको फिर जो है थ्योरी करके देखेंगे, ठीक है। प्रैक्टिकली मैं आपको करके दिखाऊंगी, ये बिल्कुल ही बेसिक था तो इसलिए मैं आपको यहाँ पर बस मेन मेन चीज़ें बता रही हूँ जो एग्जाम में आने के लिए इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। तो बस इतना ही है। नॉर्मल एक प्रेजेंटेशन, नॉर्मल जो है आप किस तरीके से एक्सेल में एक सीट तैयार कर सकते हो, बस वहीं तक है, ठीक है। इससे ज़्यादा यहाँ पर एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं है। अब कुछ क्वेश्चंस है इसके बेस पे, क्वेश्चन करोगे तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। पहला है my Excel is an dash software, जो एक्सेल है वो कैसा सॉफ्टवेयर है, तो मैं ऑलरेडी आपको ये बता चुकी हूँ कि एक्सेल जो है वो कैसा सॉफ्टवेयर है। नेक्स्ट है write about the use of Excel. देखो ये क्वेश्चंस बिल्कुल है और मैंने आपको बताया था कि ZEROSEHERO वाली बैच की आपको कॉपी नोटबुक जरूर बनानी है, क्योंकि इन बिटवीन ये जो क्वेश्चंस है ना, ये जो आपका होमवर्क है, यही आपका जो है एग्जाम में आपको यहीं से क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो write about the uses of Excel, Excel के आपको यूजेस बताने हैं। नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन है shortcut key for inserting a worksheet in a workbook is, ठीक है। शॉर्टकट की क्या है इंसर्ट करने की worksheet in a worksheet is, ठीक है। How do we define the address in a cell in Excel, किस तरीके से आप एड्रेस को डिफाइन करते हैं। नेक्स्ट है by default how many worksheet are there in workbook, by default जो है वो कितनी वर्कशीट होती हैं, तो ये मैं आपको बता चुकी हूँ। और, और एक्स्ट्रा करने के लिए कौन सी शॉर्टकट की यूज कर, करते हैं वो भी मैं आपको बता चुकी हूँ, तो वो आप जो है कमेंट सेक्शन में बता देना। Tables in Excel help us to organise data, क्या टेबल जो है एक्सेल में डेटा को ऑर्गेनाइज करने के लिए यूज की जाती है, ट्रू है या फॉल्स है, कमेंट सेक्शन में बताना। ये आपका होमवर्क है, इसलिए मैं यहाँ पर इनका किसी का भी आंसर नहीं कर रही हूँ। अगर आप चाहते हैं जो हमारा होमवर्क है वो मैं नेक्स्ट क्लास में एक्सप्लेन करूँ तो बता देना, अदरवाइज हम फिफ्थ क्लास को लेकर आएंगे। File extension of Microsoft 2007 is, file extension क्या है, ठीक है। The dash feature automatically help to sum range of cell, मतलब सम करना रेंज ऑफ सेल का, तो क्या कौन सा है, को, किसको कहेंगे, जस्ट अभी मैंने आपको बताया था। In Excel the insertion of row and column is called, intersection row और कॉलम का क्या कहलाता है, एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है, TGT PGT लेवल का क्वेश्चन है भाई ये, ठीक है। Maximum number of row and column in Excel and dash and dash respectively, ठीक है। तो भाई कमेंट सेक्शन में मुझे सभी के आंसर्स चाहिए और उम्मीद करती हूँ सभी बच्चे आंसर करेंगे। नेक्स्ट है हमारा विंडो एसेसरीज, ठीक है। तो नेक्स्ट टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं हमारा, और इसके बाद I think एक और है, हाँ जी, इसके बाद हमारा एक और है जो है कंट्रोल कंट्रोल करके कुछ एक और एक और यूनिट रहती है, मतलब एक और चैप्टर रहता है, फिर जो है हमारा फोर्थ क्लास कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। फिर कल हम फिफ्थ क्लास करेंगे, कंप्लीट फिफ्थ क्लास करेंगे भाई। अब अब ज़्यादा टाइम नहीं है हमारे पास, ठीक है, ऑलरेडी काफ़ी टाइम लग चुका है क्योंकि हमें फटाफट KVS को ख़त्म करना है। Use various tool available in necessaries, uh, use simple and scientific calculator in uh, their day to day life. Type without keyboard by using on screen board, ठीक है, कि समटाइम uh, क्या होता है जैसे कीबोर्ड ख़राब हो जाता है, जैसे मेरा हो रखा है, ठीक है, तो अगर इमीडिएटली जो है अवेलेबल ना हो तो हम जो है ऑन स्क्रीन बोर्ड से भी काम चला सकते हैं। तो ये चीज़ें आपको बेसिक बेसिक पता होनी चाहिए। जूम इन जूम आउट जो है वो कंटेंट डिस्प्ले करता है स्क्रीन के ऊपर, जूम इन जो है वो बड़ा करेंगे, फिर जो है छोटा करते हैं, ये सभी को पता है। अगर uh, फिर जो है access and play the PC game available, understand the basic concept about computer virus and anti virus. सारी ही चीज़ें इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, काफ़ी जो है इंपॉर्टेंट है। देखो यहाँ पर Microsoft Window operating system provide useful tool और software that can be used as a when we required, ठीक है। तो ये सारे के सारे यहाँ पर देखो, ये सारा का सारा, ये सारा जो है आप स्टार्ट करोगे, ऑल प्रोग्राम में जाओगे, एसेसरीज में जाओगे, तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर अवेलेबल होंगी। जस्ट अभी अपने कंप्यूटर को ओपन करके देखो। वैसे तो आप मास्टर्स किए हुए बच्चे हो तो इतना सभी को पता है, ठीक है। फिर कैलकुलेटर है, कैलकुलेटर में आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हो, tools will help simple arithmetic calculation करवा सकते हो, ठीक है। Simple calculator in order to certain our mathematical calculation जो भी होती है वो आप कर सकते हो, ठीक है। समटाइम क्या होता है कि हम मैथ्स कुछ करते हैं तो हम जो है फटाफट कैलकुलेशन जो है इसी तरीके से कर लेते हैं। फिर ये साइंटिफिक कैलकुलेटर है, ये आपका सिंपल कैलकुलेटर है, ठीक है, जिसमें जो साइन कोस ये जो वैल्यू वगैरह हम देखते हैं, रूट वगैरह की वैल्यू देखते हैं, तो हम साइंटिफिक कैलकुलेटर का यूज़ करते हैं। इसके बाद आता है आपका ऑन स्क्रीन बोर्ड, ठीक है। तो ऑन स्क्रीन बोर्ड देखो मैंने भी डाउनलोड कर रखा है, मैं आपको यहाँ पे दिखाती हूँ, ये आपको यहाँ पर स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ठीक है। तो ये ऑन स्क्रीन कीबोर्ड है, जैसे कि मैंने कहा कि मेरे लैपटॉप में थोड़ी प्रॉब्लम आ गई थी, तो यहाँ पे देखो कुछ कीज़ काम नहीं कर रही हैं, तो इसलिए मैंने ऑन स्क्रीन बोर्ड डाला है इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखो, तो ये जो है sometime it happen your keyboard is not working, same problem with me. In in such case you can use on screen keyboard to enter simple text by just clicking the particular key using the mouse, ठीक है। तो नॉर्मल जो है आप जैसे माउस के ऊपर यहाँ पर मैं एग्जांपल लेती हूँ, जब आप एग्जाम देने जाते हैं तो वहाँ पर क्या होता है कि कीबोर्ड काम नहीं करता है, माउस से ही हम टिक टिक करते हैं, ठीक है। तो जब आप स्टार्टिंग में वहाँ पर पासवर्ड डालते हो, एप्लीकेशन नंबर, एप्लीकेशन नंबर तो मेंशन होता है, पासवर्ड जब आप डालते हो तो कीबोर्ड आता है साइड में, है ना, तो उसी से आप डालते हो, तो सेम चीज़, ठीक है।
तो बस आप जो है माउस से इस तरीके से इस पर ऐसे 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 क्लिक करोगे तो आपको जो है जो भी आप क्लिक कर रहे हो वो आपको नंबर आ जाएगा, ठीक है। Just clicking the on screen keyboard founder under erase of access and under accessories section, ठीक है। फिर है मैग्नीफायर, तो you can magnify the content. अगर आप कंटेंट को बड़ा बड़ा देखना चाहते हैं, अभी कई बार क्या होता है कि हमारी आईज बहुत छोटा छोटा हो जाता है, हमें अच्छे से प्रॉपर दिखता नहीं, तो हम चाहते हैं बड़ा बड़ा देखें, ठीक है। तो you can magnify the content, आप कंटेंट को बड़ा कर सकते हैं, तो इस तरीके से आप देख सकते हो, ठीक है। ये बड़ा बड़ा यहाँ पर दिख रहा है। फिर है आपका games. We all love the play computer game. हम सभी जो है कंप्यूटर से, गेम से आजकल जो बच्चे हैं, आजकल की जनरेशन आ रही है, बहुत ज़्यादा जो है प्यार करते हैं। और एक गेम था, कौन सा था, पबजी, है ना, वो तो बहुत ही ज़्यादा बच्चे भी बहुत वो गए थे उसके उसके पीछे, ठीक है। तो कई सारे बच्चों ने तो काफ़ी सारे पैसे भी उसके पीछे वेस्ट कह सकते हो आप, ठीक है। तो need to either install it और directly directly play from CD और DVD. Microsoft in is various operating system, मतलब ऐसे रियल टाइम uh, जो है गेम्स बन गए हैं, बच्चे बिल्कुल घुस जाते हैं उनके अंदर, है ना। तो PC game that are pre-installed with the operating system like chess, playing cards, etc. You can access these games by going under the accessories, ठीक है। अगर आपको क्लासेस अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ एक लाइक बनता है, इतनी मेहनत हो रही है, और आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं। डेफिनेटली वीडियो को शेयर किया कीजिए, जितने ज़्यादा बच्चों के पास जाएगी उतना ज़्यादा बेनिफिट है। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए, ताकि ऐसे ही आपको लेटेस्ट वीडियो की अपडेट टाइम पर मिलती रहे, ठीक है। और इसके साथ ही देखो एक और चैनल है कंप्यूटर जॉब अपडेट, वहाँ पर जो है आपको कंप्यूटर से रिलेटेड ऑल ओवर इंडिया की मैं सारी अपडेट आपको प्रोवाइड करती हूँ, टेम्परेरी हो या परमानेंट जॉब हो, सभी की मैं आपको वीडियो देती हूँ। तो जो है अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो उस चैनल को भी जो है सब्सक्राइब कर सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। अब देखो वायरस और एंटी वायरस, ठीक है। तो वायरस के नाम से ही आप समझ रहे हो कुछ ना कुछ वायरस है ना, आप जैसे हम ऑनलाइन कुछ भी डाउनलोड कर लेते हैं, ठीक है, उससे क्या होता है कि समटाइम हमारे कंप्यूटर में वायरस आ जाता है जो हमारी जो फाइल्स हैं उनके ऊपर इफेक्ट करता है और कई बार ऐसे ब्लॉक कर लेता है। क्या होता है कि फिर वो जो है हमारे डेटा को छोड़ने के लिए आ, कुछ अमाउंट बोलेंगे कि भाई आप पचास हज़ार दो, पैंतालीस दो, पच्चीस दो, तो हम आपकी सारी फाइल्स को रिलीज़ करें, इस तरीके से, ठीक है। तो as we all know, a computer virus can do lot of harm to our computer system, it can corrupt our files and folders, ठीक है। तो ये करप्ट हो जाते हैं और it also make some hardware component and available to the users that force use to format our computer system, ठीक है। मतलब या तो एक क्वेश्चन होता है कि आप फॉर्मेट कर दो, सारा का सारा डेटा आपका चला जाएगा, या फिर आप उसको कुछ पे करो, ठीक है। Computer virus is program design to harm और कोज हार्म और infected computer. It is spread through email, email के थ्रू हो सकता है, अटैचमेंट, पोर्टेबल डिवाइसेस, वेबसाइट, या फिर जो है आप कुछ डाउनलोड कर रहे हो, या आपने कोई आ, Uh, कुछ भी आपने ऑनलाइन डाउनलोड किया है उसके थ्रू जो आपके कंप्यूटर में वायरस आता है। Computer virus attach itself the host file and always activate whenever you open an infected file. The virus can replicate itself and then infect the other file on your computer, causing more damage. ठीक है, virus stand for vital information under siege. तो वायरस के आपको फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछी जा सकती है, तो ये इंपॉर्टेंट है वायरस के फुल फॉर्म। ठीक है, तो ये आपको पता होनी चाहिए। Computer causing more damage, some type of virus are in fact boots, like virus हो गया, बूट इन्फेक्टर हो गया, वायरस मैक्रो हो गया, वायरस पॉलीमॉर्फिक हो गया। ठीक है, तो ये सारे क्या है, वायरस हैं। इन ऑर्डर टू प्रिवेंट, देखो वायरस से तो देखो आपका कंप्यूटर जो है हार्म हो जाता है, फाइल जो है वो करप्ट हो जाती है। ठीक है, अब इसका जो कुछ ना कुछ जो है इसको बचाने के लिए, प्रिवेंट करने के लिए हमारे सिस्टम को कि ऐसी कुछ ना आए, क्योंकि ऐसा तो हो नहीं सकता कि हम कुछ भी डाउनलोड ना करें, बिना डाउनलोड के हमारा काम नहीं चलता, कुछ ना कुछ सॉफ्टवेयर हमें डाउनलोड करने पड़ते हैं। ठीक है, तो उसको ताकि हम जो चीज़ डाउनलोड कर रहे हैं वो बिल्कुल सही है या नहीं है वो हम आप, हमें पता चलती है एंटीवायरस। अगर आपके कंप्यूटर सिस्टम में एंटीवायरस है तो आप इजीली जो है इन सारी चीज़ों से बच सकते हो, मतलब काफ़ी हद तक जो है आपका सिस्टम जो है बच सकता है। Getting infected with a computer virus, we need to install antivirus software. Antivirus prevent our system for virus and also it can repair our file and folder they are already infected. ठीक है, प्रॉपर तो वायरस खत्म नहीं करता, लेकिन हाँ काफ़ी हद तक जो है ये इन्फेक्टेड फाइल को ठीक कर देता है। Repair our file and folder, but in order to make antivirus effectively work we need to update it regularly. But इसको टाइम टू टाइम आपको अपडेट करने की जरूरत नहीं है, ऐसा नहीं है कि एक टाइम एक टाइम एक बार आपने डाल दिया फिर आप उसको चेक ही ना करो। ठीक है, we need to update it regularly. Some of antivirus software available in market like Quick Heal, Norton, A V G, McAfee, K seven, ये सब आपके क्या है, एंटीवायरस है। Some antivirus software to home और educational purpose are available on internet for freely download such as Avast, Avira, Panda, E T C. ठीक है, तो ये सारे जो हैं आपके एंटीवायरस हैं। देखो ये तो आपके एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आएगा, मैं सीधा सीधा कह दूँ, ये नॉर्मल जो है वायरस और एंटीवायरस की आपको डेफिनेशन दे रखी है, जो कि यहाँ से आप थोड़ा सा जो है अलग अलग वायरसेस के नाम, एंटीवायरस के नाम आपसे पूछे जाते हैं। वो हम आगे जब आपकी जैसे जैसे क्लासेस बढ़ती जाएंगी वैसे वैसे जो है ये वाला पोर्शन भी थोड़ा हाँ आपको और ज़्यादा डिटेलिंग में आएगा। ठीक है, पहला क्वेश्चन है what is virus, क्या होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है write the different categories of viruses, why we need antivirus, why uh, is the use of magnifier, how can how can it can help to people having uh, giving uh, having vision problem. ठीक है, write the name of at least two games that you play on PC, uh, also write two two points about those game. ठीक है, तो ये जो है कुछ फाइव क्वेश्चंस हैं जो कि आपको होमवर्क में करने हैं। ठीक है, इसके बाद हमारा लास्ट टॉपिक आता है कंट्रोल पैनल का। ठीक है, कंट्रोल पैनल है और इसके साथ ही हमारा फोर्थ क्लास हो जाएगी कंप्लीट। ठीक है, तो आज हम पढ़ने वाले change the screen resolution, screen की जो रिजोल्यूशन है उसको कैसे चेंज कर सकते हैं, डेस्कटॉप बैकग्राउंड और, अ, screen saver, change and adjust the setting of mouse, change the view of start menu and customize the taskbar, change the system date and time, ठीक है। सिस्टम की डेट और टाइम कैसे चेंज कर सकते हो, रिजोल्यूशन कैसे चेंज कर सकते हो, बैकग्राउंड कैसे चेंज कर सकते हो। बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है भाई, ज़्यादा हम बहुत ज़्यादा मैं आपको यहाँ पर नहीं बताने वाली हूँ क्योंकि मैं ये मान के चल रही हूँ सभी बच्चों को ये सब आता है, ठीक है। तो in order to customize the desktop screen of computer system, you can make use of control panel provided by the operating system. It provide option required for organizing and maintenance of your system, computer, both term and hardware, software, ठीक है। यहाँ पे ये देखिए, after opening the control panel window you can view and use various option available, uh, various different purpose, ठीक है। तो ये आप देख सकते हो यहाँ पर display properties. You can change the display of your computer, you can also increase and decrease the brightness of contrast, ठीक है। मतलब अगर आप जो है डिस्प्ले करवाते हो कुछ भी तो आप उसकी ब्राइटनेस को कम, जैसे आपका फ़ोन है ना, सेम चीज़ है कि आप उसके बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हो, ब्राइटनेस कम ज़्यादा, रात में आपने जैसे कम कर दी, दिन में आपने थोड़ी ज़्यादा कर दी, धूप में क्या होता है ब्राइटनेस कम होती है तो हमें सब कुछ ब्लैक ब्लैक दिखाई देता है। तो सेम है, आप डेस्कटॉप पर भी सारी चीज़ें सेम कर सकते हो, ठीक है। तो ऐसा कुछ है नहीं यहाँ पर। मेन मेन चीज़ें मैं आपको बताती हूँ। फिर है सेटिंग ऑफ माउस। माउस की सेटिंग करने के लिए mouse is useful pointing and selecting device होता है। डेफिनेशन एक तरीके से by default it is used by left hand but user user can change its setting such as double click, ठीक है। इस तरीके से डबल क्लिक से हम इसकी सेटिंग को कर सकते हैं। Mouse pointer, move speed, scheme, shape of mouse pointer and various other setting related to mouse button. इस तरीके से माउस की काफ़ी सारी सेटिंग होती है, आप जाके जो है देख लेना कंट्रोल पैनल में और आप जो है इनको चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद है task bar and start menu. The bottom bottom most bar or strip display on the desktop screen is a task bar. It shows the currently active and open application along with uh, other option like date and time. Start menu. Taskbar can have start menu and quick launch icon, st-, uh, system tray icon, etc. ठीक है, तो इस तरीके से ये आपका स्टार्ट मेन्यू है, ये आपकी टूल बार है, ये आपकी एड्रेस है, ठीक है। और यहाँ पर जो on clicking that you system tray icon, मतलब यहाँ पर जो आपके काफ़ी सारे आइकन होते हैं, लाइक आप अलग से जो है, जैसे मैंने पेन टैबलेट यहाँ पर लगा रखा है तो मैं यहाँ पर आपको नीचे दिखाती हूँ। ये आपको जो है एक सेकेंड, मतलब नीचे जो भी आप, जैसे मैंने पेन टैबलेट जो है यहाँ पर अटैच किया हुआ है तो पेन का जो है यहाँ पर साइन बना हुआ है, इस तरीके से जो है आपको नीचे सारे जो है ट्रे आइकन जो है दिख जाएंगे, ठीक है। क्या क्या आपने यहाँ पर इंस्टॉल कर रखा है।
उसके बाद है डेट एंड टाइम सेटिंग, आप जो है सिस्टम की डेट और टाइम की सेटिंग भी कर सकते हैं अगर आपको कुछ चेंज करना है तो, ठीक है। तो ये सारा जो है आप इस तरीके से जाओगे और जो है एडजस्ट करोगे डेट और टाइम को, और आप जो है ऑटोमेटिक इसे कर लोगे, ठीक है। फिर ये आपका डेट और टाइम, उसके बाद जो है बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। You can also change way date and time display and many other things and most important time zone. In order to system automatically update date and time correctly, you have to set recorrect correct time zone. Uh, India is like 5 this zone above, ठीक है। तो बस आपको एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा ऐसा कुछ करने की जरूरत नहीं है। अब कुछ क्वेश्चंस हैं, how many buttons are there on typical mouse, mouse में कितने बटन होते हैं, ठीक है। बहुत ही अच्छा, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। सेकंड क्वेश्चन है, how can change the desktop background, desktop का बैकग्राउंड आप कैसे जो है चेंज कर सकते हैं। थर्ड क्वेश्चन है, what is the purpose, significance, importance of task bar. और फोर्थ क्वेश्चन है, collection of icon on left most side before the start menu on task bar is called, ठीक है। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, कुछ ज़्यादा इनमें कुछ है नहीं, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप करते हो और एक बार करके देख लेना, करके देख लोगे तो बस आ जाएगा, अगर नहीं पता तो, वैसे तो पता होगा सभी बच्चों को, अगर नहीं पता तो एक बार करके देख लेना, ठीक है। तो यही सारी चीज़ें हैं, इसमें ऐसा कुछ है नहीं कि भाई जो आपके TGT PGT exam में आने के लिए हो, तो बस मैंने आपको बस एक बार बता दिया है कि यही चीज़ें हैं, ठीक है। इसी के साथ जो है आपकी फोर्थ क्लास की बुक जो है वो पूरी कंप्लीट हो गई है। कल हम पढ़ेंगे हमारी फिफ्थ क्लास की बुक, ठीक है। फिफ्थ क्लास की KVS की बुक करेंगे कल, फिर हम सिक्स्थ की करेंगे, सेवन्थ का अगर थोड़ा बड़ा हुआ तो हम जो है पार्ट्स में उसको करेंगे। फिर इस तरीके से एट्थ, नाइन्थ, टेंथ, इलेवन और ट्वेल्थ, नाइन्थ टू ट्वेल्थ की जो बुक्स हैं उस पर हम थोड़ा सा अच्छे से फोकस्ड करेंगे क्योंकि वो बहुत ज़्यादा डिटेलिंग में आ जाती हैं, क्योंकि जो थर्ड टू एट होती हैं उनमें इतना नहीं होता है, मतलब उनमें बेसिक्स होता है, और जो नाइन टू ट्वेल्थ होती है वो आपके एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा एग्जाम में आने के चांसेस होते हैं, तो उनको हम थोड़ा सा अच्छे से करेंगे और थर्ड टू ट्वेल्थ हम फटाफट कर लेते हैं। आपका थर्ड क्लास हो गई है, फोर्थ हो गई है, फिफ्थ, सिक्स्थ और सेवन्थ और एट्थ, ये चार क्लासेस को हम जल्दी कवर करेंगे और नाइन टू ट्वेल्थ में हम थोड़ा सा जैसे आठ से दस दिन यहाँ पर लगाएंगे चार आ, उसके अंदर, ठीक है। तो I hope आपको क्लास अच्छी लगी होगी, लगी है तो एक लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दो। तो फिर मिलेंगे ऐसे ही नई अपडेट के साथ। और होमवर्क सभी बच्चों को करना है, आप जो है मुझे बता देना, कहाँ पर बताओगे, Telegram Channel पे भेज देना अपना होमवर्क, जैसे हमेशा भेजते हो वैसे ही भेज देना, कमेंट सेक्शन में भी आप रिप्लाई कर सकते हैं। तो फिर मिलेंगे कल इसी, तब तक के लिए बाय एंड thank you.